इस टीम जाइका में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं मटन कोफत करी तो चलिए शुरू करते हैं कोफते बनाने के लिए हमें चाहिए होगा धन्या पौडर दो टीस्पून लाल मिर्च पौडर वन अद हाफ टीस्पून गरम मसाला पौडर हाफ टीस्पून हल्दी हाफ टीस्पून नमक स्वाद अनुसर यहां पे मैंने लिया है मटन मिंस 700 ग्राम्स तेल 3-4 तेबल स्पू दो से 3 टीस्पून रोस्टेट ग्राम यानि फुटाने तो यह सारी चीज़े हमें सिर्फ कोफते बनाने के लिए जरूरत होगी सबसे पहले हम यहां पर एक ड्राई ब्लेंडर जार में रोस्टेट ग्राम यानि फुटानों को ड्राई ग्राइंड कर लेंगे इसका फाइन पाउडर बना लेंगे यह roasted gram इसमें डालना बहुत जरूरी होता है क्योंकि एक binding agent की तरह काम करती है कोफतों में यह डालने से कोफते आपके कभी भी तूटेंगे नहीं तो थोड़े से यह फुटानों का जो mixture है यह डालना बहुत जरूरी है अब आप देख सकते हैं यह अच्छी तरह से powder हो चुका है अब हम उसे side में रखकर coconut को grind कर लेंगे पहले coconut को हमने पतला काट लिया है ताकि यह easy से grind हो जाए तो अब आप देख सकते हैं coconut को हमने coarsely ground कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे अध्रक लहसुन का paste अब हम इन दोनों को मिला कर fine paste बना लेंगे इनका अब आप देख सकते हैं हमारा coconut का masala बिल्कुल तयार है अब हम इसको अलग से निकाल लेंगे अब हम हमारे खीमे को थोड़ा सा grind कर लेंगे इसको जादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है बस थोड़ा सा ही पल्स कर लीजेगा ताकि खीमा जो है वो थोड़ा सा blend हो जाए बिल्कुल इसी consistency का आपका खीमा होना चाहिए अगर आप खीमे को blend नहीं करेंगे तो आपके कोफते जो है वो शेप में नहीं होंगे तो थोड़ा सा ही इसको blend कर लीजेगा अब ये हमारे सारे मसाले बिल्कुल तियार है अब हम खीमे में ये सारे मसाले जो है वो अच्छे से mix कर लेंगे ये हुआ लाल मिर्च पाउडर, नमक, गरम मसाला पाउडर, धनिया और हल्दी ये सारे मसाले सिर्फ कोफतों के लिए है इसकी ग्रेवी के लिए हम अलग से मसाले लेंगे और अब हम डाल रहे हैं ये फुटानों का पाउडर और साथ में ये कोकनेट का मसाला अब हम इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से घून देंगे इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कीजिएगा ताकि सारे मसाले जो है वो खीमे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं अब आप देख सकते हैं हमारे कोफतों का मसाला बिल्कुल तियार है अब हम इसके छोटे-छोटे कोफते बना लेंगे तो सबसे पहले हम हातों पे अच्छे से तेल लगा लेंगे ताकि ये आपके हातों पे चिप के न अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स लेकर इसको अच्छे से रोल करके कोफते बना लेंगे इसको अच्छे से रोल कीजेगा ताकि ये मुलायम सा, सॉफ्ट सा कौफटा बने इसमें क्रैक्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए अगर कौफटों में क्रैक्स आएंगे तो वो तूट जाएंगे तो अच्छे से इसको रोल करके कौफटे बना लीजेगा अब आप देख सकते हैं हमारे सारे कोफते जो है वो बिल्कुल तयार है इसको मारिनेट वगेरा कुछ भी करने की जरूद नहीं है अब आप डैरेक्ली कोफते बना सकते हैं तो सबसे पहले हम हमारे प्रेशर कुकर में तेल डाल लेंगे यह कोफते हम कुकर में बनाएंगे तो यहां पर हमने डाल लिया है तेल तेल की क्वाइंटिटी इसमें थोड़ी सी जादा लगती है ताकि यह अच्छे से इसमें फ्राई हो जाएं अब तेल हमारा गरम हो चुका है अब हम इसमें कोफते आड़ करेंगे फ्लेम हमने मीडियम पे रखा है तो सारे कोफते हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे यह देखे सारे कोफते हम हमने प्रेशर कुकर में डाल दिया है इसे पांच मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने दीजिए जब तक वो बन रहा है हम ग्रेवी का मसाला रेडी कर लेते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हमने एक मीडियम साइस का आनियन स्लाइस करेंगे हमारा इंस्टेग्राम पेज एस्टीम अंडर्सकोर जाइका को ज़रूर फॉलो कीजेगा हमारे चानल रिलेटेड अपडेट्स के लिए अब आप देख सकते हैं हमने ओनियन को फाइनली स्लाइस कर लिया है अब हम इनको थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे तो एक पैन में हम थोड़ा सा तेल लेंगे और इसमें हम अनियन्स को फ्राइ कर लेंगे अच्छे से खोल के डालिएगा ताकि वो अच्छे से फ्राई हो जाए इसे तीन से चार मिनिट लगेंगे गोल्डन ब्राउन होने में तो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे दो से तीन मिनिट के बाद आप देख सकते हैं ये हलके हलके से ब्राउन होना शुरू हो चुके हैं लेकिन हमें इन्हें डार्क ब्राउन करना है तो हमें करीबन और दो से तीन मिनिट इसको फ्राई करना पड़ेगा अब आप देख सकते हैं टोटल फाइव मिनिट्स के बाद ये कितनी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है अब ये तियार है तो स्टोग को अब हम आफ करते हैं अब चलिए हम मसाले को रेडी करते हैं तो सबसे पहले हमने ब्लेंडर जार में लिया है दो से तीन लॉंग डो इलाइचियां और तीन सिनिमन यानि दालचिनी के तुकड़े इसके साथ हम दालेंगे कोकनेट जिसको हमने थिनली स्लाइस कर लिया है और साथ में हम डालेंगे जिसको अभी अभी हमने फ्राइ करके रखा था इन सब चीजों को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे आप चाहे तो थोड़ा पानी भी इसमें डाल सकते हैं अब आप देख सकते हैं हमारा जो कोकोनेट का पेस्ट है वह बिल्कुल तियार है यह कितनी अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे टमाटोस टमाटोस को हमने रफली चॉप कर लिया है ताकि वह ईजी से ब्लेंड हो पाए अब हम टमाटोस को भी कोकोनेट के मसाले के साथ अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे अब आप देख सकते हैं टमाटोस भी कितनी अच्छी तरह से ग्राइंड हो चुकी है अब हम इसमें डालेंगे धनिया यानि कोरियांडर और इसको हम रफली ग्राइंड कर लेंगे धनिय को जादा ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है उसको बस रफली ग्राइंड कीजिएगा अब आप देख सकते हैं ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल पॉफिक्ट है और धनिय का भी टेक्स्चर बिल्कुल करेक्ट है तो अब हमारा जो मसाला है वो तेयार है और हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे अब ब्लेंडर जाल में हम थोड़ा सा पानी रिंस करके निकालेंगे हम इस ग्रेवी को थोड़ा थिन टेक्स्चर में रखना चाहते हैं तो हम इसमें पानी ज्यादा डालेंगे अगर अब थिक रखना चाहते हैं तो पानी थोड़ा कम यूज कीजेगा अब इस मसाले में हम डालेंगे अद्रक लहसुन का पेस्ट, 1.5 टीस्पून, धनिया, 2 टीस्पून, हल्दी, 1.5 टीस्पून, 1.5 टीस्पून, रेड चिली पाउडर और नमक अपने टेस्ट के अनुसार तो मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, अगर आप तीखा जादा खाते हैं तो आप रेड चिली पाउडर यानि लाल मिर्च का पाउडर जादा इसमें डाल सकते हैं तो अब आप देख सकते हैं हमने इसको कितना पतला किया है और थोड़ा पानी हम डालेंगे जैसे कि मैंने कहा था कि हमें थिन कंसिस्टेंसी की ग्रेवी चाहिए तो इसलिए हमने पानी जादा मिक्स किया है इसमें तो अब हमारा ये ग्रेवी का मसाला बिल्कुल तेयार है अब चली हम देखते हैं हमारे कोफते तयार है कि नहीं पांच मिनिट तक हमने इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पर पका लिया है अब ये बिल्कुल तयार है अब हम इसमें डालेंगे हमारा जो ग्रेवी का मसाला हमने बनाया था उसको ये बहुत ही टेस्टी मसाला बनता है तो अब हम इसे हलकी हाथों से स्टर कर लेंगे इसे जादा स्टर करने की जरूवत नहीं है इससे आपके कोफते जो है वो टूट जाएंगे तो हलकी से स्टर कीजिएगा अब हम इसे प्रेशर को करेंगे दो से तीन मिजल्स तक अब हमारे कोफते जो है दो से तीन मिजल्स तक पक चुके हैं तो अब आप देख सकते हैं की ओईल किस तरह से उपर आया है कितनी अच्छी तरह से मसालों से सप्रेट हुआ है तो अब हमारे कोफते जो है वो बिल्कुल तियार हैं इसे आप stir कर लीजे और चेक कर लीजेगा अगर आपके कुफते अभी भी नहीं पके हैं तो आप एक और विजल के लिए पका सकते हैं तो हमारे कुफते हैं बिल्कुल तयार हैं अब हम इसमें डालेंगे ओनियंस, यह ओनियंस हैं जिसको मैंने फ्राई करके रखा था, तो इस ओनियंस को हम अच्छे से क्रश्ट करके ऊपर से डाल देंगे, और साथ में थोड़ी सी धनिया थी हमारे पास जिसको हमने चॉप कर लिया था, तो यह दोनों सिर फ्लेवर के ल यह सब फ्लेवर के लिए है, तो यह सब डाल कर दो मिनिट के लिए इसे दम पे पकने दीजेगा, ताकि फ्लेवर जो है वो सारी ग्रेवी में आ जाए, तो अब आप देख सकते हैं, हमारे कोफता करी बिल्कुल तेयार है, आप इसे किसी चीज के साथ भी सर्व कर सकते हैं, आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं, पूरियों के साथ खा सकते हैं, और साथ में आप बॉइल्ड राइस या नान किसी चीज के साथ भी आप खा सकते हैं, यह बहुत टेस्टी डिश है, आप इसे जरूर ट्राइ किजेगा, तो हमारे कोफता करी बिल्कुल तियार है, अग हमारा चानल इस टीम जाइका को शेर कीजेगा, सबस्क्राइब कीजेगा, थैंक यू फॉर वाचिंग